Good morning all of you. एक बहुत IMPORTANT ANNOUNCEMENT तुम सबके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अनाउंसमेंट से भी ज़्यादा it's like a warning, a message and you must follow this. Specially ये FOUNDATION स्टूडेंट्स के लिए होता है जिन्होंने अभी FOUNDATION का एग्जाम दिया है, उनके लिए स्पेशली। आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ, न्यू सिलेबस आ रहा है, आ चुका ऑलमोस्ट। CMA इंस्टीट्यूट और CA इंस्टीट्यूट, इन दोनों के बारे में बता रहा हूँ। CS का अभी तक आया नहीं है। CA इंस्टीट्यूट ने अपने न्यू सिलेबस का ड्राफ्ट डाल दिया है जो कि मोस्ट प्रोबेबली अगस्त एंड में आ जाएगा, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली अगस्त एंड से न्यू रजिस्ट्रेशंस न्यू सिलेबस में स्टार्ट हो जाएंगे। CMA इंस्टीट्यूट ने ऑलरेडी अनाउंसमेंट डाल भी दिया है। कॉस्टिंग इंस्टीट्यूट ने बोला है फर्स्ट अगस्त से उनके सारे रजिस्ट्रेशंस जो होंगे अगले लेवल में वो सब न्यू सिलेबस में होंगे, ओल्ड सिलेबस का रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएगा। तो अगर आपने FOUNDATION का एग्जाम दिया है और आप इंटर में जाने वाले हो, please wait for your results. New syllabus आएगा, न्यू सिलेबस में रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद ही आप अपनी प्रिपरेशन चालू करना या इंटरमीडिएट की क्लासेस लेना। आपको ये पता होना चाहिए कि अभी जितने भी क्लासेस अवेलेबल हैं, जिस टीचर के भी अवेलेबल हैं, all the classes are as per the existing syllabus. New syllabus का तो अभी तक करिकुलम डिटेल, बुक्स कुछ भी आया ही नहीं है इंस्टीट्यूट द्वारा, जो आ जाएगा एक महीने के अंदर ही, ठीक है। एक से डेढ़ महीने के अंदर institute new books new syllabus का लेके आ जाएगी, that will be applicable for your exam. अगर आप CA के स्टूडेंट हो तो मई 23 में मोस्ट प्रॉब्ली आपके इंटरमीडिएट का न्यू सिलेबस का एग्जाम पड़ेगा। अगर आप CMA इंस्टीट्यूट के हो तो उन्होंने तो क्लियर बोल दिया कि जून 23 से उनका न्यू सिलेबस में एग्जाम चालू हो जाएगा इंटरमीडिएट का। तो if you are migrating from FOUNDATION to inter, मतलब FOUNDATION का एग्जाम दिए, रिजल्ट्स वेट कर रहे हैं, तो वेट कीजिए प्लीज, अभी इंटर के क्लासेस मत लीजिए, वो बेकार हो जाएगा। न्यू सिलेबस जब आता है ना तो मैं आपको दो चार चीजें बताता हूँ इफ यू डोंट नो। एक तो सब्जेक्ट अगर सेम कंटिन्यू भी रहता है तो भी उसके अंदर का जो कंटेंट है वो चेंज हो जाता है। एक चैप्टर में कितना पढ़ना या नहीं पढ़ना चाहिए ये तो इंस्टीट्यूट डिसाइड करती है। किसी भी चैप्टर को आप बहुत पढ़ सकते हो, कम भी पढ़ सकते हो। Who decides the scope? The institute. Institute बताती है, ठीक है। जैसे 200 मार्क का अकाउंट्स है वो 100 मार्क का हो जाएगा, तो आपको पता हो मतलब चैप्टर्स अंदर की चेंज होंगे, अंदर का कंटेंट चेंज होगा, सब कुछ चेंज होगा। जो सब्जेक्ट सेम है भी, जो सेम कंटिन्यू करेंगे, उनके अंदर भी कंटेंट में चेंज होगा। सो प्लीज अभी से हड़बड़ी मत करो, तुम्हारा फिर ये एक डेढ़ महीना जो तुम क्लासेस लोगे और वो पढ़ोगे वो वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। सितंबर में मोस्ट प्रॉब्ली लाइव बैचेस चालू हो जाएंगे। Even I will be starting live batches in September. सब जगह लाइव बैचेस चालू हो जाएंगे as पर द न्यू सिलेबस। सितंबर में मिडल में मोस्ट प्रॉब्ली सारे टीचरों का ही लाइव सिलेबस, लाइव बैचेस आ जाएगा न्यू सिलेबस का, तो प्लीज वो पढ़ना। डोंट डू दिस स्टूपिडिटी, ये दो महीना है टाइम यूज करना है, दो महीना एंजॉय कर लो लाइफ में। अभी तो तुम दियो FOUNDATION का एग्जाम, इतना क्या हड़बड़ी है, दो महीना एंजॉय कर लो या कोई नया स्किल सीख लो, कुछ भी कर लो, बट प्लीज ये ओल्ड सिलेबस के हिसाब से तैयारी मत स्टार्ट करो, ठीक है। That is my message for all of you. Thank you.